दोस्तों नमस्कार। प्रॉफिटेबल डेयरी फ़ार्मिंग तीन चीज़ों पे टिकी हुई है। पहला, पशु जो डेयरी फार्म में हैं उनके दो ब्यांत के बीच का टाइम बारह महीने से ज़्यादा नहीं हो। इसके साथ साथ में जो छोटे पशु हैं वो भी चौबीस महीने में उन उम्र में दूध का उत्पादन शुरू कर दे और जो भी पशु हैं वो अपनी क्षमता के हिसाब से दूध का उत्पादन करें। आज हम जिस टॉपिक पे बात करेंगे वो है कि पशुओं का जो दो ब्यांत के बीच का टाइम है वो बारह महीने रहे, इससे ज़्यादा ना हो। तो इसके लिए ज़रूरी है कि हम अपने डेयरी फार्म पे पशुओं का जल्दी से जल्दी गर्भाधान का स्टेटस क्या है, पशु गाभिन है या नहीं, उस बात का पता लगाएँ। साथियों, जो भी वयस्क पशु हैं, बड़े दूध देने वाले पशु हैं, उनको उनका ब्यांत के बाद में नब्बे दिन के अंदर अंदर उनको गाभिन हो जाना चाहिए। तो जब भी आप पशु को कृत्रिम गर्भाधान करवाते हैं या प्राकृतिक रूप से सर्विस करवाते हैं तो आपको ये पता लगाना चाहिए कि पशु गाभिन हुआ है या नहीं हुआ है। इसके लिए आमतौर पे हमें ढाई से तीन महीने का इंतज़ार करना पड़ता है और अगर पशु गाभिन नहीं होता है तो हमें फिर वेट करके वेट करना पड़ता है, ट्रीटमेंट करवाना पड़ता है, जिससे हमारी पशु के ऊपर जो खर्चा है वो बढ़ जाता है और पशु मतलब उसका जो नॉन प्रोडक्टिव टाइम है, जिस टाइम पे वो दूध का उत्पादन नहीं करता है, वो टाइम ज़्यादा हो जाता है, तो हमें आर्थिक रूप से नुकसान होता है। तो इसके लिए क्या है, जो मेथड हम बात कर रहे हैं उस मेथड में आप पशु के कृत्रिम गर्भाधान या एआई करवाने के बाद में तीस दिन से लेके नब्बे दिन के अंदर आप पता लगा सकते हैं। इसके लिए आपको बहुत ही सामान्य चीज़ें जो घरों में मौजूद मौजूद रहती है उन्हीं का अपने को इस्तेमाल करना है। इसके लिए आपको क्या करना है, दो छोटे बर्तन लेने हैं। एक बर्तन में आपको पानी डालना है, दूसरे में आपको जिस पशु की गर्भावस्था का पता लगाना है उसका आपको पेशाब लेना है। जब भी पशु प्राकृतिक रूप से पेशाब करता है तो आप उसको इकट्ठा कर सकते हैं। पानी और जो आपने पेशाब लिया है उनको दोनों बर्तनों में आप एक में पानी और दूसरे में पेशाब डाल देंगे। उनके अंदर आपको बराबर मात्रा में घर का कोई भी अनाज डालना है, जैसे कि गेहूँ है, जौ है, या फिर आप मूंग ले सकते हो, चना भी आप ले सकते हो। फिर आपको उसको दो से तीन दिन के बीच में रखना है। पानी में अगर अनाज उग जाता है तो उसको हम कंपेयर करेंगे जिस बर्तन में आपने पेशाब डाला है। अगर उस बर्तन में अनाज नहीं उगता है तो इसका मतलब वो पशु गाभिन है।
अगर दोनों बर्तनों में अनाज नहीं उगता है तो इसका मतलब ये हो सकता है अनाज के अंदर कुछ गड़बड़ी है, अनाज जर्मिनेट दोनों में नहीं हो रहा है, तो क्योंकि पानी में तो अनाज को जर्मिनेट होना ही चाहिए। अगर जिसमें आपने पानी डाला है उसमें भी अनाज उग जाता है और जिस बर्तन में आपने पेशाब डाला है उसमें भी अनाज अंकुरित हो जाता है, तो इसका मतलब वो पशु गाभिन नहीं है। तो साथियों, अगर दोबारा से मैं आपको रिपीट करता हूँ, अगर जिस बर्तन में आपने पानी डाला है उसमें अनाज उग जाता है और जिस बर्तन में आपने जिस पशु का अपने को चेक करना है उसका पेशाब डाला है उसमें अनाज अंकुरित नहीं होता है, जर्मिनेट नहीं होता है, नहीं उगता है, तो इसका मतलब पशु गाभिन है। और अगर उग जाता है तो इसका मतलब गाभिन नहीं है, क्योंकि जब पशु गाभिन होता है तो उसके शरीर से पेशाब के द्वारा ऐसे हार्मोन्स निकलते हैं जो germination को रोक देते हैं। तो ये तरीका आप घर में इस्तेमाल करके, इसमें आपका खर्चा भी कम है और आप इसको 30 दिन महीने के महीने के आसपास में पशु की गर्भावस्था का आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। 90% के आसपास में ये जो तरीका है इसकी सक्सेस रेट है। जब भी आप इस तरीक़ों को जितना अच्छे तरीके से रिफाइन तरीके से करेंगे तो आपको सक्सेस रेट अच्छी मिलेगी। तो उम्मीद है साथियों ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। Thank you.